नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, बड़खल झील हरियाणा के किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी फरीदाबाद में। बड़खल झील आपकी हरियाणा के फरीदाबाद जिले में स्थित है और फरीदाबाद जिले की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को की गई थी और फरीदाबाद जिले को औद्योगिक नगरी और मलिन बस्तियों के शहर के उपनाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का राजकीय वृक्ष निम्नलिखित में से कौन सा है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी पीपल। हरियाणा का राजकीय वृक्ष आपका पीपल है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित जसराज किस विद्या के लिए विख्यात थे? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी शास्त्रीय संगीत। पंडित जसराज आपके शास्त्रीय संगीत विद्या के लिए विख्यात थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नगर में रेलवे स्टेशन नहीं है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी नूंह या फिर मेवात में। हरियाणा के मेवात जिले में कोई भी रेलवे स्टेशन नहीं है और इसकी स्थापना 4 अप्रैल 2005 को की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी योजना स्वामीनाथन रिपोर्ट की अनुशंसा पर आधारित है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पशुधन बीमा योजना, जो कि आपकी स्वामीनाथन रिपोर्ट की अनुशंसा पर आधारित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमर काव्य महाभारत में वर्णित नरकातारी अनरक तीर्थ किस नदी के किनारे पर स्थित है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी सरस्वती। अमर काव्य महाभारत में वर्णित नरकातारी या फिर अनरक तीर्थ आपका सरस्वती नदी के किनारे पर स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुड़गांव में नए औद्योगिक नगर क्षेत्र के अंतर्गत कितना क्षेत्रफल शामिल किया गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी 1500 एकड़, जो कि आपका गुड़गांव के नए औद्योगिक नगर क्षेत्र के अंतर्गत शामिल किया गया है। और गुड़गांव जिले की स्थापना 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और गुरुग्राम जिले को साइबर सिटी मेड सिटी, मनोरंजन city, call centre of Haryana, millennium city और अरावली पर्वतमाला का प्रवेश द्वार के उपनाम से गुड़गांव या फिर गुरुग्राम जिले को जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणवी में पहला उपन्यास निम्नलिखित में से कौन सा था? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी झाड़ू फिरी, जो कि आपकी हरियाणवी में पहला उपन्यास था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्रोहा धाम किस कारण से पूरे भारत में जाना जाता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी महाराजा अग्रसेन के कारण अग्रोहा धाम को पूरे भारत में जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार में मंत्री अनिल विज किस चुनाव क्षेत्र से संबंधित है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी अंबाला कैंट से। हरियाणा सरकार में मंत्री अनिल विज का संबंध अंबाला कैंट क्षेत्र से है और अंबाला जिले की स्थापना 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और अंबाला जिले को वैज्ञानिक नगरी, उपकरणों का शहर, अप्रेंटिस सिटी, आमों का शहर और मिक्स सिटी के उपनाम से अंबाला जिले को जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालीस हाफिज का मकबरा हरियाणा के किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी हिसार जिले में। चालीस हाफिज का मकबरा आपका हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है और हिसार जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और हिसार जिले को मैग्नेट सिटी, स्टील सिटी और इस्पात नगरी के नाम से भी जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजेवाला नामक स्थान हरियाणा की कौन सी नहर निकाली गई है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी पश्चिमी यमुना नहर, जो कि आपकी हरियाणा के ताजेवाले नामक स्थान से निकाली गई है। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना किसने की थी? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी बंसी लाल के द्वारा हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के करनाल में प्रसिद्ध झील का क्या नाम है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कर्ण झील, जो कि आपकी हरियाणा के करनाल जिले में स्थित है। और करनाल जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और करनाल जिले को हरियाणा का पेरिस, धान का कटोरा और कर्ण नगरी के उपनाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने हरियाणा के रेवाड़ी पहुंचने पर सर्वप्रथम क्या प्रारंभ किया था? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी गौशाला। स्वामी दयानंद सरस्वती ने हरियाणा के रेवाड़ी जिले में पहुंचने पर सर्वप्रथम गौशाला का प्रारंभ किया था। और रेवाड़ी जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को की गई थी। और रेवाड़ी जिले को वीरभूमि, सैनिकों का घर, पीतल नगरी और ब्रास सिटी के उपनाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, महम किला हरियाणा के किस जिले में स्थित है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी रोहतक में। महम किला आपका हरियाणा के रोहतक जिले में स्थित है। और रोहतक जिले की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। और रोहतक जिले को शुगर सिटी के उपनाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत काल में हरियाणा निम्नलिखित में से कौन से नाम से जाना जाता था? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी बहुधान्यक, जो कि आपका महाभारत काल में हरियाणा को बहुधान्यक के नाम से जाना जाता था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाशवाणी रोहतक की स्थापना कब की गई थी? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी 8 मई 1976 को रोहतक में स्थित आकाशवाणी केंद्र की स्थापना की गई थी। और रोहतक जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को हुई थी। और रोहतक जिले को शुगर सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुई नहर द्वारा प्रमुख हरियाणा के किस जिले में सिंचाई की जाती है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी भिवानी जिले में जुई नहर के द्वारा हरियाणा के भिवानी जिले में प्रमुख रूप से सिंचाई की जाती है। और भिवानी जिले की स्थापना आपकी 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हुई थी। और भिवानी जिले को छोटी काशी, मंदिरों के शहर, भारत का क्यूबा, लिटिल क्यूबा और राजपूतों का सिंह द्वार के नाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हरियाणा की कौन सी नदी पर रेणुका, किसाऊ और लखवार व्यासी बांध बनाई गई है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी घग्गर नदी पर। हरियाणा की घग्गर नदी पर आपके रेणुका, किसाऊ और लखवार नामक बाँध बनाए गए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह मुस्लिम शासक जिसने 1000 और 1026 तक के मध्य भारत पर 17 बार आक्रमण किया, कौन थे? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी महमूद गजनवी। महमूद गजनवी ने भारत पर 1000 से लेकर 1026 ईस्वी तक भारत पर 17 बार आक्रमण किए थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस युद्ध क्षेत्र में मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान की सेनाओं का सामना हुआ था? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी तराइन के युद्ध में। तराइन के युद्ध में मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान की सेनाओं का आमना सामना हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूद स्थान से प्राप्त अभिलेख की लिपि का नाम क्या है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी बारह खड़ी, जो कि आपका सूद लेख से प्राप्त अभिलेख की लिपि का नाम है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेहोवा से किस वंश के राजा का अभिलेख हुआ है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी प्रतिहार। पेहोवा से प्रतिहार वंश के राजा का अभिलेख हुआ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडो ग्रीक शासक के सिक्के किस जिले में मिले हैं? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी रोहतक जिले में। इंडो ग्रीक के सिक्के आपके रोहतक जिले से प्राप्त हुए हैं। रोहतक जिले की स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई थी और रोहतक जिले को शुगर सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीताथल से गुप्तकालीन किस राजा के सिक्के मिले हैं? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी समुद्र गुप्त के। मीताथल से गुप्तकालीन समुद्रगुप्त राजा के सिक्के प्राप्त हुए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीताथल से किन किन वंशों के सिक्के प्राप्त हुए हैं? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी के। मीताथल से आपके तोमर, प्रतिहार, चौहान इन तीनों वंशों के सिक्के प्राप्त हुए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाणकालीन मूर्तियों का केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा था?
दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी रोहतक। कुषाणकालीन मूर्तियों का केंद्र आपका रोहतक था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीसवाल संस्कृति किस जिले में फैली हुई थी? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी हिसार जिले में। सीसवाल संस्कृति आपकी हिसार जिले में फैली हुई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर कौन कौन से थे? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी, जो कि आपके सिंधु घाटी सभ्यता के मीताथल, राखीगढ़ और बनावली ये आपके केंद्र थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके जरूर बताइएगा, हरियाणा की लोकसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, एट, टेन, ट्वेल्व या सेवन। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं कि हरियाणा में लोकसभा की सीटें कितनी है। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।